हेलो दोस्तों क्या आप भी अपना एक छोटा मोटा बिदनेस चला रहे हो और आप सोच रहे हो कि आपको भी थोड़े बहुत पैसों की हेल्प मिल जाए तो आप उस बिदनेस को इक अच्छे से स्केल पर डेवलोप कर सको तो दोस्तों आज मैं आपको इक ऐसा तरीका बताने वाला हो जिसके अंदर आप यहां से 1 लाख रुपे से लेके 5 लाख रुपे का लोन केवल 3 दिन के अंदर ले सकते हो तो दोस्तों अगर आप भी अपने विदनेस के ओपर लोन लेके उसको अच्छी तरह से इंक्रीस करना चाहिए तो फिर आज का यह वीडियो जरूर आपको अंतक देखना चाहिए और दोस्तों अगर आपको ऐसे नए नए वीडियो देखना पसंद दे तो आप हमारी चेनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और साथ में बेल का इकन भी जरूर दबाना ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियो लेकर आओ तो उसका notification direct आपको आपके mobile में मिल सके तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको jiplon.in के बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों ये company आपको अपने business को increase करने के लिए एक लाख रुपे से लेके पांत लाख रुपे का loan केवल तीन दिन के अंदर provide करवाता है दोस्तों वेसे तो market में बहुत सारी company जो आपको business loan देती है बट jiplon सबसे अलग क्यों है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ इसमें से सबसे first number का benefit आपको jiplon का ये रहता है कि यहाँ पर आपको कोई भी चीज गीरवी रखने की जरूरत नहीं है यहाँ पर आपको बिना किसी guarantee के भी यहाँ से अच्छी तरह से loan मिल सकती है इसका benefit number 2 है कि jiplon जो company है वो RBI के guidelines के अंदर आती है तो अगर आप 6 महिने के बाद उसका पूरा payment करते हो तो यहाँ पर आपको कोई भी external charge देने की जरूरत नहीं है without charge भी आप यहाँ से loan को pay कर सकते हो इसके अलावा इसका main benefit तो यह है कि इसका पूरा process online रहता है जिससे आपको कहीं पर जाने की भी जरूरत नहीं पड़ती तो चलिए दोस्तों भी मैं आपको बता देता हूँ कि jiplon में loan के लिए apply करने के लिए आपके पास क्या क्या requirement होनी जरूरी है उसके बाद में मैं आपको documents के बारे में बताऊंगा और live करके भी दिखा दूँगा कि किस तरह आपके यहां पर loan के लिए apply कर सकते हो तो दोस्तों jiplon.in पर आपके loan के लिए apply करने के लिए सबसे पहली requirement यह रहती है कि आपका last year का ITR file होना जरूरी है और वो भी minimum 0.5 लाग से plus होना चाहिए इसके अलावा second requirement यह है कि आपका जो भी business है उसका turnover yearly minimum 5 लाग से ज्यादा होना चाहिए और इसके अलावा requirement की बात करें तो आपका जो भी running business है वो कम से कम 2 साल से पुराना होना जरूरी है इसके अलावा अगर मैं आपको बात करू तो जो आपकी business की property है वो आपके नाम पर होना जरूरी है अगर वो आपके नाम पर नहीं है तो आपका जो भी घर है वो आपके नाम पर होना जरूरी है तब भी आप यहां से loan के लिए apply कर सकते हो और दोस्तो इसके अंदर अगर हम document requirement की बात कर तो इसमें से first document में आपका RTR file की जो भी copies होगी उसकी जरूरत पड़ेगी इसके अलावा आपके last 9 मैने का या फिर एक साल का जो भी आपका bank statement है जहां पर आपका turnover पांट लग से ज्यादा दिखाई दे रहा हो online, on paper यानि की legally वो देना जरूरी है इसके अलावा आपका आधार काट चाहिए होगा और पांट काट चाहिए होगा बस इतने से document अगर आपके पास complete है तो आप यहां पर apply कर सकते है दोस्तो अभी मैं आपको बता देता हूँ कि यहां पर आप किस तरह loan के लिए apply कर सकते है तो यहां पर दो simple process है जिसमें से first है कि आपको यह जो number दिख रहा है वहां पर आप miss call कर सकते हो जैसे ही आप यहां पर miss call करोगे तो company के सामने से एक बंदे का आपके उपर call आएगा और आपको सारी चीज़ अची तरह से समझा दी जाएगी और तीन दिन के अंदर आपकी सारी process भी complete करके यहां से आपको एक लाग से लेके 5 लाग रुपे तक का loan easily मिल जाएगा इसके अलावा second process है online की अगर आप ziplon.in की online website पर जाते हो तो वहां से भी आप online application कर सकते हो loan के लिए apply कर सकते हो उसके लिए simply आपको यह form fill up करना होगा और बाद में वहां से आपको direct contact किया जाएगा और आपको सारी process अच्छी तरह से समझा दी जाएगी तो दोस्तो कुछ इस तरह आप भी अपने business को increase करने के लिए यहां से loan ले सकते हो तो दोस्तो अगर आप भी अपने business के लिए loan लेना चाते हो तो जरूर ziplon.in का use आपको करना चाहिए या फिर अगर आप किसी ऐसे बंदे को जानते हो जिनको loan की requirement हो तो उसे भी आप इस वीडियो को share कर सकते हो तो दोस्तो मुझे आसा है कि आज का इस वीडियो आपके लिए जरूर helpful साबित हुआ होगा तो अगर आपको आज का इस वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को like कर देना इस वीडियो को सब के साथ share कर देना इसके अलाव अगर आप मेरे से कोई भी सवाल पूसना चाहते हो तो इस वीडियो के नीचे कॉमेंट करके आप मेरे सो पोच सकते हो उसका रिपलाइ मैं आपको जरूर दूँगा तो चलिए दोस्तों मैं आपसे फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ